कि दोस्तों आज हम देखने बाले है सिविजे डेक्स्ट्विंग का की की स्पिंग किस तरह से चेंज किया जाता है और गेर बॉक्स फिटिंग किस तरह से किया जाता है वो देखने बाले है एक की स्पिंग किस तरह से इसको फिट करना है मैं देखने बाला हूँ इधार एक ख प्रिंग कोफल के अंदर इस्प्रिंग का एस हैड डालना है अगर दाल दिया अभी टाल दिया इसके बाद एक बुस रहता है इधर इसको इस तरह से डलना है उसके बाद घुमा के इधर इस होल्ड में लिखाना है इस तरह से अब उसके बाद ग्यार्शम का जो होल्ड एस्प्रिंग का एस साइड अभी एस्प्रिंग है इस साइड में रहेगा इसलिए तो दिक्वत के बाद नहीं है इस तरह से डाल दीजिए अभी हातों के जरिये से इसको थोड़ा घुमा के जो नट रहते हैं इसको टाइट करना है इस तरह से अभी उस नट को टाइट करना है इस एट कर दिया अभी देख लीजिए जा रहा है अभी देख लीजिए जा रहा है कि की श्प्रिंग इसके तरह से रहा है भो देखा दिया और इसको ठाइट करना है इसके बाद इसके उपर यक स्वा किस्प्रिंग को कार्म ही दरका खतम हुआ उसके बाद ग्यर बोक्स इंस्टाल करना वाकी है अभी मैं देखाना बला हूँ अभी के एरबक्स को फिट करना है इसी तरह से अभी आराम से डलिये अभी ग्यार फिंगर फिटिंग करना है इसमें तिनों फिंगर रहता है एक दो और एक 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 दोनों इस पोकेट का जो सेफ होता है उसमें डालना चाहिए यह वाला ओपर यह वाला नीचे देखिए और यह वाला हाजिंग का जो सेफ रहता है वह सब में मैं आभी डाल रहा हूँ अब देखिए अब देखिए यह वाला दाल दिया दूसरा वाला दूसरा वाला भी डाला दूसरा वाला भी डाला डाला अब तीसरा वाला दूसरा दूसरा वाला दूसरा वाला दूसरा वाला जो वाल होता है वह तीनों बरबार आना चाहिए उसके बाद स्याप डलना चाहिए अब यह सेप में डलने मला हूँ अब यह सेप को मैं इंजिनर डला अब यह सेप में बरबार दूसरा अब यह ऊचेए आया एफ्री है भूम रहा है सब किन्यम एसा ये नीटल है मैंने अभी थड़े इंजिन एल डाल देता हो उसके बाद क्रेंग अभी इसके उपर प्याकिन बगरा डलना है उसके बाद इन जिनका गेर बॉक्स कीके स्प्रिंग का कम खतम हो दोस्तो मेरा ये वीडियो अप लोग का आच्छा लागे तो मेरा चैनल को जरुदर सब्सक्राइब किजिए दोस्तो को सब्सक्राइब किजिए मेरा गालोती हो तो कमेंट बक्स में लिखी दीजिए और बिल बटन को दबाईए नेक्स वीडियो बने के लिए मैंने प्याकिन डल दिया उसके बाद दूसरे आशिम बली डलना है गेर बॉक्स और कीकी स्प्रिंग का काम अभी खतम हुआ अभी इनना डलना है मेरे डाल रहा हूँ जसे के अभी बलना है